नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर तरुण और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि कोविड में कौन कौन सी दवाइयां बांटी जा रही हैं सरकार द्वारा। अभी हाल फिलहाल में एक रिलेटिव्स मेरे ये पॉलीथीन दे के गए कि इसके अंदर जो है कोरोना की दवाइयाँ हैं, कोई पेशेंट है तो वो यूज़ कर लेगा। तो उनसे जानकारी ली तो लगभग गली गली मोहल्ले में, शायद आपके यहाँ हो ना हो, लेकिन हमारे यहाँ पे कोविड की मेडिसिन्स बांटी जा रही हैं और लोग उनको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। वो कोविड के डर की वजह से इन मेडिसिन्स का सेवन कर रहे हैं। उसकी वजह से उनके अंदर कई तरह के लक्षण आ जाते हैं, कई तरह के लक्षण आ भी सकते हैं। तो उनको ध्यान रखना चाहिए कि उनको मेडिसिन नहीं खानी है। इसके अंदर कौन कौन सी मेडिसिन्स हैं, कैसे ली जाती है, वही मैं आपको बताऊंगा। जनरली आपने भी अपने व्हाट्सएप पे और कई जगह आपने देखा होगा कि किसी को कोरोना हुआ है तो उसको ये मेडिसिन ऐसे करके खानी है। कई बार जो है पेशेंट्स ने मुझे भी भेजी हैं कि मेडिसिन्स कैसे ली जाती हैं, तो उसी के बारे में आपको बताऊंगा। काफ़ी सारी मेडिसिन्स हैं और <clears throat> एक एक करके बताऊंगा कैसे ली जाती है और कौन सी मेडिसिन के अंदर क्या है। तो सबसे पहले जो ये गवर्नमेंट की मेडिसिन है, इसका नाम है पैरासीटामोल 500 mg में। एक फीवर की मेडिसिन है, आप जानते हैं। पैरासीटामोल 500 mg में है ये। इसको एक एक टैबलेट सुबह शाम लिया जाता है, खाना खाने के बाद आप इसको ले सकते हैं। <clears throat> Next जो इसके अंदर मेडिसिन दी है ये है विटामिन सी, जो कि एस्कॉर्बिक एसिड होता है। तो ये विटामिन सी की टैबलेट्स हैं। इसको भी सुबह शाम सुबह शाम पानी के साथ या बिना पानी के साथ आप इसको ले सकते हैं। ये ऐसी ही खाई जाएगी, चबा के खाई जाएगी, ठीक है। तो सुबह शाम सुबह शाम एक एक टैबलेट विटामिन सी की आप ले सकते हैं। जो नेक्स्ट मेडिसिन है वो है इसके अंदर ये टैबलेट्स, जो कि हाई एंटीबायोटिक्स हैं, जो कि है एजिथ्रोमाइसिन 500 mg। Azithromycin आपको किसी भी और नाम से मिल सकती है आपके आसपास। ये 500 mg और 250 mg दोनों 250 mg में और 500 mg में दोनों में आती है। तो यहाँ पे जो सजेस्ट की गई है वो 500 mg की गई है और पर डे 1 टैबलेट्स यूज़ करनी है। दिन में केवल आपको इसकी एक ही टैबलेट खानी है। और नेक्स्ट टैबलेट की तरफ चलते हैं जो कि है डॉक्सीसाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड कैप्सूल्स। तो ये भी एक एंटीबायोटिक्स जो मेडिसिन है, इसको सुबह शाम सुबह शाम लिया जाता है और आप इसको खाना खाने के बाद पानी के साथ कैसे भी आप इसको ले सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन जो इसके अंदर है वो है <clears throat> calcium and vitamin D. ये कई जगह आपको मिल भी सकती है, इसके साथ में इन मेडिसिन के साथ में कई जगह नहीं भी मिल सकती है। और क्योंकि इसके अंदर जिंकोविट मिस है इसलिए उन्होंने शायद ये टैबलेट इसमें ऐड की हुई है। जिंकोविट जो कि मल्टीविटामिन है, जिसके अंदर जिंक है, जो कि हमारी थोड़ी बहुत इम्यूनिटी बढ़ा देता है और एंटीऑक्सीडेंट होता है जिंकोविट। तो आप उसकी 1 टैबलेट पर डे ले सकते हैं अगर वो आपके पास है। और ये जो है कैल्शियम और विटामिन D3 है मेरे हाथ में, इसको एक एक सुबह शाम खाया जाएगा। एक टैबलेट सुबह में, एक टैबलेट शाम में खाई जाएगी।
नेक्स्ट जो टैबलेट है इसके अंदर दोस्तों ये है आइवरमेक्टिन, और ये यहाँ पे है लगभग <clears throat> 12 mg में, और ये 6 टैबलेट दी हैं और ये 6 दिन या 5 दिन के लिए खाने के लिए होती है। तो पर डे इसकी एक टैबलेट ली जाती है। तो ये इतनी मेडिसिन्स हैं। <clears throat> ये मेडिसिन और थी 5 टैबलेट, लेकिन इस पर जो है सब कुछ कटा हुआ है, कुछ कंफर्म नहीं हो रहा कि कौन सी मेडिसिन है। तो ये जो किट में मेडिसिन्स हैं ये उन लोगों के लिए हेल्पफुल हो सकती हैं जिनको कोरोना है। RT-PCR जो मेथड होता है कोरोना को आइडेंटिफिकेशन करने के लिए, डायग्नोसिस करने के लिए उसका, तो जिनकी पुष्टि हो चुकी है, पॉजिटिव आ रहा है, तो ये उन लोगों के लिए मेडिसिन्स हैं। लेकिन लोग इनको अपने हिसाब से खा रहे हैं। इवन गांव-गांव में भी ये मेडिसिन्स काफ़ी प्रचलित हैं आज के समय में। जिसको भी थोड़ी सी छींक आई वो तुरंत से जो इतनी सारी मेडिसिन्स खा रहा है, थोड़ा सा धसका उसके गले में हुआ वो तुरंत से मेडिसिन खा रहा है, जो कि ये चीज़ गलत है। जिनको प्रॉब्लम हुई है तो वो प्रॉपर डॉक्टर के गाइडेंस से ही सारी मेडिसिन यूज़ करनी चाहिए जिसको प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। तो इतनी सारी मेडिसिन हैं और अलग अलग मेडिसिन हो सकती हैं आपके एरिया में भी कि एक दो मेडिसिन और ऐड हो। अदरवाइज जो इसमें एंटीबायोटिक्स हैं जैसे एजिथ्रोमाइसिन है, आइवरमेक्टिन है, डॉक्सीसाइक्लिन है, ये सारे एंटीबायोटिक्स हैं जो कि बैक्टीरिया को मारने की क्षमता रखते हैं, वायरस को नहीं। फिर भी ये मेडिसिन काफ़ी हेल्पफुल है जिससे कि पेशेंट की थोड़ी ज़िंदगी बचाई जा सके। तो दोस्तों ये था मेरा वीडियो। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much.